आखी पब्लिक को मालुमें कौन कोन आने वाला है? इंडिया फिल्म मार्टीन के साथ दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में साथ इसाथ दोस्तों आपको बताएंगे इस साल की वनब दा बिगेश्ट फिल्म सिंगम अगेन की फर्ष्ट सोंग रिलिश डेट के बारे में जिस फिल्म को डारेक्ट किया है राज शंडलिया ने और इस फिल्म में हमें देखने को मिले थे राज कुमार राओ और त्रिप्ती डिम्री बतादे दोस्तों फिल्म को सिनमा घरों में आप साथ दिन यानि की एक हपता हो चुका और फिल्म ने पहले हपते में बॉक्स ओफिस पर ठीक ठाक कमई की यानि की फिल्म का बजट और फिल्म के श्टार काश्टों को देखे जाया तो इस फिल्म का फर्ष्ट वीक कलेक्शन एक तरह से बढ़िया है ना तो ज़्यादा अच्छा ना तो खराब क्योंकि दोस्तो इस फिल्म के साथ में बहुत सारी फिल्म में रिलीज हुई थी और इस मोवी को उतनी ज़्यादा स्क्रीन्स नहीं मिल पाई थी फिर भी इसका कलेक्शन काफी ठीक ठाक निकलके रहा अगर बात की जाए साथ दिनों के टोटल वल्डवाइट कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो आपको बता देगी इस फिल्म ने सुरुआती पांस दिनों के अंदर ही 23 करोड़ छपल लाख रुपे का इंडिया नेट कलेक्शन किया था वही फिल्म ने अपने छटे दिन भी 2 करोड रुपे से ज़्यादा की कमई की अलाकि बात करें आज यानिकि साथवे दिन के कलेक्शन के तो दोस्तो ये फिल्म अपने साथवे दिन लगभग 1.85 लाख रुपे का नेट कलेक्शन कर रही है इसी के साथ दोस्तो इस फिल्म का सुरुआती 7 दिन यानिकि पहले हपत तो इंडिया नेट कलेक्टें तो इस सबーस किलेक्षिण 32 में और रौन अघ्राइल दोस्तों फिल्म का जो वर्लड्वबॉ colonial कलेक्षिंस क्लेक्षिं मillan 138 lacked रूपे तो दोस्तों फिल्म ने पहले हपते हैं तो लगभग 37 करोड रुपे की कमाई दुनिया भर में की अब इस हपते कोई नई फिल्म रिलिज नहीं ओर रही तो देखते हैं कि ये मुवी दूसरे हपते में कैसा कलेक्शन करती है तो चली अब बात करते हैं बोल्यूट की एक्सन ड्रामा थ्रिलर फिल्म जिगरा के बारे मी वसन बला के डारेक्शन में वनी जिगरा जिस फिल्म में हमेर आलिया भट के साथ में वेदांग्रेना देखने को मिले थे और फिल्म का बजट था 90 करोड रुपे अब दोस्तो इस फिल्म में आलिया भट जैसे एक बड़ी सूपरिश्टार है प्लस इस फिल्म का बजट भी काफी बारी भर कम है उपर से फिल्म को जो रिब्योस मिले थे वो भी बड़ी आती लेकिन इतनी सारी अच्छी चीजे होने के बावजूद भी ये मूवी बॉक्स ओपिस पर पहले हपते में काफी अंडर परफॉर्म कर गई जिया दोस्तो आपको बता दे कि जितनी ज़्यादा इस फिल्म से उमीद थी उतने बहितर कलेक्शन इस फिल्म के इंडियन बॉक्स ओपिस पर नहीं हुए हाला कि विदेसों में फिल्म की कमई फिर भी एक तरह से ठीक ठाक रही बट फिल्म का पहला हपता तो जैसे तेसे खत्मों हो चुका है आप देखते हैं कि ये फिल्म दूसरे हपते में क्या कमाल करती है लेकिन इस वक्त अगर बात किजा जिगरा के साथ दिनों के टोटल वल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में एक करोड पच्शिसत लाक रुपे इसी के साथ दोस्तों जिगरा मूवी का सुरुआति साथ दिन याने के पहले हपते में इंडिया नेट कलेक्शन 22 करोड सरसट लाग का हो चुका है तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 26 करोड संषयान वे लाक रुपे बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म का जो first week worldwide box office collection है वो 38 करोड 45 लाक रुपे का हुआ है जो की काफी कम कमई है मतलब कि आलिया बड जैसी इस्टार तो उमिद कर रहे थे कि ये फिल्म 100 करोड रुपे का पहले हपते में collection करेगी लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसका lifetime collection भी 50-70 करोड रुपे से ज़्यादा नहीं हो पाएगा तो चली अब बात करते हैं पेन इंडिया फिल्म मार्टीन के बारे में तो एपी अर्जुन कर डरेक्सन में बनी एकसंड ड्रामा फिल्म 18 जिस फिल्म में हमें धुरुआ सरजा देखने को मिले थे बताना शोंगो दोस्तों ये एक बिग बजट फिल्म है जिसका बजट 50-100 करोड रुपे नहीं बलकि 1500 करोड रुपे का था और कहीं न कहीं इस फिल्म को 5-6 बासाओं में रिलिच किया है तो उमीदे की जा रही थी कि ये फिल्म तो बॉक्स ओफिस पर 200-300 करोड की कमई बड़ी आसानी से कर जाएगी लेकिन इस फिल्म को जो रिव्यूस मिले है उतने जादा अच्छे नहीं और हर कोई इस मूवी को ट्रोल कर रहा है जिसकी वज़ा से ही फिल्म के 3 दिनों के कलेक्शन तो ठीक ठाक रहे लेकिन 4 दिन के बाद इस मूवी की कमई दिन पे दिन धड़ा धड़ गिरती रही हलाके इंदी वर्शन में ओलरेडी फिल्म को कोई बड़ी ओपनिंग नहीं मिली थी लेकिन फिल्म का जो होम मार्केट ही यानि के करनट का वहाँ पर भी फिल्म को पबलिक ने उतना ज्यादा पसंद नहीं किया और अब इस फिल्म के कलेक्शन काफी ज्यादा नीचे आ छटे दिन सिर्फ एक करोड़ अठोतर लाक रुपे की कमय की। बात करें आज की तो दोस्तों आपको बता दे कि मार्टिन फिल्म आज सभी भासाओं में इंडिया नेट कलेक्शन सिर्फ एक करोड़ पचास लाक रुपे का कर रही है जो की काफी कम है। और इसी के साथ वाइड बॉक्स ओफिस कमय की है साथ दिनों के अंदर वो 40 करोड़ बावल लाक रुपे की हो चुकी है। तो दोस्तों फिल्म का बजट इतना जादा है और फिल्म की कमय पहले हपते में काफी कम रही। यानि कि दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक बड़ी फेलिय साबित हो चुकी है। चलिए दोस्तों आप बात करते हैं एक और पेन इंडिया फिल्म वेटयान के बारे में जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे सुपरिश्टार रजनिकान, स्रियामित्ता बचन, राना दगुबटी और फाहत फाजिल। बता दोस्तों इस फिल्म को स स्टरडे का कलेक्शन तो पूरी तरह से धमाकेदार था, उसके बाद फिल्म ने तीसरे चोथे दिन तक भी तगड़ी कमय की। लेकिन पाचवे दिन के बाद इस फिल्म के कलेक्शन में भी लगा तार गिरावड देखने को मिली। और आज जहां फिल्म को बॉक्स ओफिस पर आट दिन पूरे हो चुके हैं तो फिल्म का जो आट दिनों का बॉक्स ओफिस कलेक्शन है वो एक तरह से काफी बढ़िया है लेकिन आप नजड़ है कि ये फिल्म दूसरे विकेंड में केसी कमय करेगी। आज यानि के अपने आठवे दिन लगभग 6.5 करोड रुपे सबी भासाओं से कमा रही है। इसी के साथ दोस्तों वेटेयान का सुरुवाती आठ दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन 143 करोड 27 लाग का हो चुका है तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 170 करोड 48 लाग रुपे। पताद दोस्तों फिल्म का जो आठ दिनों का वल्ड वाइट बॉक्स अफिस कलेक्शन है वो 264 करोड 87 लाग रुपे का हुआ है। दोस्तों एसा लग रहा है कि ये फिल्म इस संडे तक दुनिया भर में साइथ सवा 300 या 3.5 करोड का आखड़ा पार कर देगी उसके बाद ये देखना रहेगा कि ये मूवी 400 करोड तक जाती है या नहीं। लेकिन अब अगर बात करें इस साल की वनब दा बिगेश्ट ब्लोकबश्टर फिल्म देवरा के बारे में। तो दोस्तों सिवा कोटला के डारेक्सन में बनी फिल्म देवरा जिस फिल्म में हमें जूनियर देवरा फिल्म को आज 21 दिन यानि कि 3 हपते हो चुके हैं। फिल्म के पहले हफते के कलेक्शन धमाकेदार थे, दूसरे हफते के कलेक्शन भी बढ़िया रहे। अब तीसरे हपते में फिल्म ने जैसे ही एंट्रे लिए थी वेसे ही, धेर सारी नई-नई फिल्म में के बारे मिं तो दोस्तो आपको बतादे कि देवरा फिल्म ने अपने पहले हपते में सभी भासाओं से इंडिया जोष केलिक नाफ को रहा था वही दूस्तो तेसरे हपते में बहुत सारी फिल्म में आ चुकी थी लेकिन उसके बावजोद भी इस फिल्म ने तीसरे हफ्ते में लगभग इंडिया ग्रोस कलेक्शन 28 करोड 99 लाक रुपे का किया है यानि के दोस्तों यहाँ पर देवराव फिल्म का जो 3 हफ्तों का ओल इंडिया ग्रोस कलेक्शन है वो 413 करोड 11 लाक रुपे का हो चुका है वही फिल्म ने और सिस मार्केट यानि के विदेशों से 105 करोड रुपे अब तक कमा लिये हैं इसी के साथ दोस्तों देवराव फिल्म का सुरुवाती 21 दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड बॉक्स ओफिस कलेक्शन हो चुका है 518 करोड 11 लाक रुपे तो दोस्तों फिल्म ने 3 हफ्तों में तो दुनिया भर में 518 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई कर ली अब कल से फिल्म का 4 हफ्ता सुरू होगा तो देखते हैं ये फिल्म 4 हफ्ते में केसी कमाई करती है अलाकि दोस्तों आपको बता दे फिल्म ओल्रेडी सुपर डूपर हिट बन चुकी है वही दोस्तों अब अगर बात करें इस साल की वनब दा मोश्ट आवेटेड फिल्म सिंगम आगेन के बारे में जिस फिल्म को डारेक्ट किया है रोही सेटी ने और इस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगी इंडियन सिनमा के कई बड़े एकसन इस्टार जैसे कि सूपरिस्टार आजे देवगन, सूपरिस्टार अक्षे कुमार, रनवीर सिंग, टाइगर सुरोब, साती साती इस फिल्म में दीपिका पादुकोन और करिना का पुर्भी नजर आने वाले हैं तो दोस्तो जैसे कि आप सबको पता है कि सिंगा मागेन रिलिज होगी दीपाव अली के मोके पर और इस फिल्म के रिलिज में, अब समय बचा है दो हपते से भी कम का पिछले दिनों इस फिल्म का ट्रेलर रिलिज हुआ था जो की पूरी तरह से धमाकेदार था और फिल्म के ट्रेलर के बाद ही इसका जो बज है काफी अच्छा बन चुका है अब दोस्तो यहाँ पर सिंगम अगेन और भूल भूले या थी दोनों फिल्म में एक साथ रिलिज होगी और आपने देखा कि यहाँ पर भूल भूले या थी का जो फिल्म के अल्रेडी कल रिलिज हो चुका है एसे में बहुत सारे अजेदयोगन के फेंस का सवाल है कि यहाँ पर सिंगम अगेन का फ़र्ष्ट सोंग कब रिलिच होगा तो दोस्तो आपको बता दे कि यहाँ पर सिंगम फिल्म के मेकर्स नहीं अभी तक फिल्म का फ़र्ष्ट सोंग कब रिलिच किया जाएगा लेकिन दोस्तो आपको बता दे कि यहाँ पर मेडिया में जो नियूस निकल के आ रही है उसके हिसाब से सिंगम आगेन का जो फ़र्ष्ट सोंग ही वो अगले तीन दिनों के अंदर रिलिच किया जाएगा जिया दोस्तो अगले तीन दिन यानि कि संडे तक यहाँ पर सिंगम फिल्म के मेकर्स ओफिसल ही रिलिच करेंगी हो सकता है आज यह अकल में सोंग की जो रिलिच डेट है उसका ओफिसल अनॉसमेंट हो जाए और संडे तक आपको सिंगम आगेन का जो फ़र्ष्ट सोंग ही वो यूटूब पर देखने को मिल जाए हला कि दोस्तो अभी तक यही पता चला है कि सोंग संडे तक आएगा लेकिन सोंग कौन सा होगा उस गाने में हमें कौन-कौन देखने को मिलेगा इसको लेकर अभी तक कोई मेरे पास जानकारी नहीं आई है लेकिन दोस्तों सिंगम 3 के आने वाले गानों से लेकर या इस फिल्म से लेकर और भी कुछ बड़ी खबर आती है तो आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताता रहूंगा क्योंकि दोस्तों आप सब जानते हैं कि इस वक्त सिंगम आगेन 2024 की अब तक की सबसे बड़ी बोलियोड फिल्म है और इस मुवी से हम सबको उमीदे है कि जब ये फिल्म दीपावली पर रिलिज होगी तो बॉक्स ओफिस पर कई रिकोर्ड तोड़ेगी हलागे दोस्तों आपको क्या लगता है इस दीपावली के मौके पर सिंगम आगेन और भूल भुलीया 3 में कौन सी फिल्म बॉक्स ओफिस पर बड़ी ब्लोकबश्टर होगी कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जुरूर बताए और डेली बॉक्स ओफिस कलिक्सन वीडियोस देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूली मैं मिलता हूँ आप से एकले वीडियो में जब तक के लिए खायाल रखे अपना और अपने माता-पिता का जेहिंद वंदे मातरम